जैसे कि प्रीवियस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया था हमने कि btc यहाँ पर एक रिटेस्ट ले सकता है अराउंड 68 या 69,000 डॉलर्स के। तो यहाँ पर देखिए एग्जैक्टली वैसा हुआ है, btc यहाँ से डंप किया है और उसके बाद btc ने एग्जैक्ट वही रिटेस्ट लिया जो हमने प्रीवियस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया था और उसी पॉइंट से btc अगेन रिकवर होता है और यहाँ पर 4% तक का गेन देता है। अगर आपने हमारी प्रीवियस वीडियो देखी थी और उसके मुताबिक आपने यहाँ पर अपना लॉन्ग भी किया होगा btc को रिटेस्ट पर, तो आपने एक अच्छा प्रॉफिट बनाया होगा। और उसके बाद अगेन प्राइस डंप और अगेन उसी जो पॉइंट हमने आपको मेंशन किया था रिटेस्ट वाला, जो एक हैज अ सपोर्ट अभी यहाँ पर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वहां से प्राइस अगेन रिकवर हो रही है। तो जब तक btc की प्राइस इसके अबव रहती है आपको ज्यादा पैनिक नहीं होना और मार्केट यहाँ से again new all time high को चेज कर सकती है। लेकिन अगर प्राइस इस जोन से नीचे क्लोजिंग करती है तो हमें यहाँ पर प्राइस जो है 65 से 60,000 डॉलर्स पर मिल सकती है अगेन। तो आपको अभी यहाँ पर जो भी ट्रेड करना है उसमें प्रॉपर स्टॉप लॉस लगाना है, क्योंकि यहाँ पर यूएस इलेक्शंस आ रहे हैं, जैसे कि हमने प्रीवियस वीडियो में भी आपके साथ डिस्कस किया था। तो 5 नवंबर को ये इलेक्शंस होने जा रहे हैं, 3 दिन रहते हैं इस इलेक्शंस में। तो हमें यहाँ पर नेक्स्ट 3 डेज काफी ज्यादा वॉलेटिलिटी भी देखने को मिलेगी मार्केट में। स्पेशली यहाँ पर 5 नवंबर को काफी ज्यादा वॉलेटिलिटी होगी मार्केट में। वहां पर अगर ट्रम्प जीतता है या हारता है उसका काफी ज्यादा मार्केट पर इंपैक्ट पड़ेगा। तो आप यहाँ पर अगर न्यूबीज हैं तो आप इस वॉलेटिलिटी से बच कर रहे हैं, आपने कोई भी ट्रेड नहीं करना यहाँ पर 5 नवंबर को। अगर आप न्यूबीज नहीं हैं, आप थोड़े अच्छे स्कैल्पर हैं, आपको पता है कि आपने किस तरह से इस न्यूज़ की बेस पर, इस वॉलेटिलिटी की बेस पर आपने प्रॉफिट बनाना है, तो आप वहां पर प्ले कर सकते हैं और प्रॉफिट बना सकते हैं। या आपको अगर पता है कि आपने हेज मोड को किस तरह यूज करके ट्रेड ओपन करनी है, तो आप हेज मोड को यूज करके वहां पर अच्छी ट्रेड्स ओपन कर सकते हैं लॉन्ग एंड शॉर्ट में, और वहां पर अपना एक अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं। बट रिस्की होगा क्योंकि वॉलेटिलिटी होगी मार्केट में और यहाँ पर अप एंड डाउन दोनों चलेंगे और यहाँ पर लॉन्ग लिक्विडेट होंगे और वहीं पर शॉर्ट वाले भी लिक्विडेट होंगे। केयरफुली वहां पर ट्रेड करना है और रिस्क को आपने लाजमी मैनेज करना। अगर आप वॉलेटिलिटी में प्ले कर भी रहे हो तो आपका रिस्क जो होना चाहिए वो 1 या 2% होना चाहिए अपने टोटल पोर्टफोलियो का, विद प्रॉपर एक स्टॉप लॉस। उसके बगैर आपने ट्रेड नहीं करना। और इसी तरह आप यहाँ पर देखें वन डे चार्ट पर भी आपको सेम वही सीन नजर आ रहा है। चैनल में अभी btc ट्रेड हो रहा है, तो हमें जब तक btc इस वाली सपोर्ट लाइन से ऊपर ट्रेड हो रहा है आपको पैनिक नहीं होना। और अगर यहाँ से नीचे क्लोज करता है तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं 60,000 डॉलर्स। तो आपने वेट करना है यहाँ पर ब्रेकआउट का, यहाँ पर रिटेस्ट पर बाई करें और यहाँ पर इस जोन में आकर आप इसको सेल आउट कर सकते हैं कुछ। एंड नेक्स्ट अगर यहाँ से हमें प्रीवियस जो हाई था वो ब्रेकआउट मिलता है आफ्टर 5 नवंबर, तो हम यहाँ पर अपनी एक लॉन्ग की पोजीशंस क्रिएट करेंगे 75 से 80,000 डॉलर्स पर। तो ये थी आज की अपडेट। इसके अलावा हमने आपके साथ प्रीवियस वीडियो में कुछ आर्ट्स भी शेयर किए थे। अगर आपको वो जो हमने मेंशन की थी प्राइस वहां पर अगर मिलते हैं तो आप उनको भी लाजमी अकुमुलेट करें और वीडियो को लाइक कर दें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।